नमस्कार, आपका स्वागत है IMS today में और आज हमारे साथ मौजूद हैं निमिष कपूर। वह एक विज्ञान संचारक और वैज्ञानिक हैं। सर, आपका स्वागत है IMS today में।
नमस्ते।
अ, सर, एक पत्रकार को डाटा कलेक्ट और डाटा वेरिफिकेशन के लिए किन एआई टूल्स का उपयोग करना चाहिए?
देखिए, डाटा कलेक्शन के लिए तो हमारे पास एक बहुत अच्छा टूल है। पहले तो मैं ये बता दूँ कि डाटा बहुत ज़रूरी है पत्रकारिता में, क्योंकि आप जो भी इन्वेस्टिगेटिव पत्रकारिता करते हैं या जो भी आप स्टोरीज़ बना रहे हैं उसमें एक डाटा अहम रोल अदा करता है। और आप अगर बात करें टूल्स की तो हमारे पास एक सर्च टूल है, गूगल डाटा सेट सर्च। तो गूगल डाटा सेट सर्च क्या करता है कि जो उसका एआई और मशीन लर्निंग उसको किया गया है, तो वो जो भी बहुत अहम, बहुत महत्वपूर्ण डाटा के सोर्सेज हैं उनसे वो आपको डाटा तलाश के देता है। मान लीजिए आप Google data set search engine खोलेंगे और उसमें डालेंगे कोविड नाइन्टीन, तो कोविड नाइन्टीन से जुड़े जितने भी पैरामीटर्स हैं वो उसके नीचे खुल जाएंगे। तो आप जिसमें भी क्लिक करेंगे उससे संबंधित डाटा आपको सामने मिल जाएगा। तो अलग-अलग कीवर्ड्स डाल के आप उसमें डेटा सर्च कर सकते हैं। और उसी तरीके से आपने मान लीजिए बहुत सारा डेटा आपके पास आ गया, बहुत से पीडीएफ, बहुत से M P three file, M P four file, PowerPoint presentation, words file इत्यादि, एक्सेल। तो आप उसको अक्सर ऐसा होता है कि हम गूगल अपने लैपटॉप पे रख के भूल जाते हैं कि किस फोल्डर में हमने कौन सा डेटा रखा, फिर उसको ढूंढने में बहुत मुश्किल होती है। तो गूगल ने एक ऐसा सर्च इंजन, एक ऐसा स्टोरेज इंजन बनाया है, स्टोरेज प्लेटफॉर्म बनाया है, जहां पर आप सौ जीबी का डेटा स्टोर कर सकते हैं, उसको एनालाइज कर सकते हैं, आराम से तलाश सकते हैं और प्रिजर्व कर सकते हैं। कोई ऑडियो रिकॉर्डिंग अगर आप डालेंगे M P three, M P four, तो वो अपने आप टेक्स्ट में कन्वर्ट हो जाएगा। और उस बहुत बेहतरीन उस प्लेटफॉर्म का नाम है गूगल पिन पॉइंट। तो गूगल पिन पॉइंट एक ऐसा टूल है जिसको आप अपने जीमेल के बिहाफ पे जिसको बना सकते हैं और उसमें आप करीब सौ जीबी का डेटा इकट्ठा कर सकते हैं। एक फोल्डर में या एक कलेक्शन आप जो बनाएंगे अलग-अलग, उसमें करीब दो लाख फाइलें आप उसमें डाल सकते हैं, इकट्ठे कर सकते हैं, जो आपके लाइफ लॉन्ग वहाँ पे रहेंगी, उपलब्ध रहेंगी और जिनको आप एनालाइज कर सकते हैं। मान लीजिए दो लाख फाइलें आपने डाली, बहुत बड़ा नंबर है दो लाख एक फोल्डर में, और उस कलेक्शन में या फोल्डर में आपको ढूंढना है, किसी बॉलीवुड फिल्म का नाम ढूंढना है या किसी सेलिब्रिटी या किसी नेता का नाम ढूंढना है, तो आप वो भी आराम से सर्च में डालेंगे तो उन दो लाख फाइलों में से जिस नेता का नाम आप ढूंढ रहे हैं उसकी अगर पाँच फाइलें हैं तो वो पाँच फाइलें सामने खुल जाएंगी। तो आपका जो सर्चिंग time है और जो एनालाइजिंग time है वो दोनों इसमें बचता है और बहुत बड़ा time बचता है। तो इसको आप अच्छे से इस्तेमाल कर सकते हैं।
अ, सर, हाल ही में साइबर ठगों ने एक पढ़े लिखे डॉक्टर को एक करोड़ रुपए ठग लिए हैं, तो आमजन इस ठगी से कैसे बच सकते हैं?
देखिए, सबसे इसमें जो पॉइंट नंबर वन है वो है जागरूकता। अवेयर रहना है आपको। जब भी इस तरह का फ़ोन आए कि हम टेलीकॉम डिपार्टमेंट से बोल रहे हैं, आपका केवाईसी इनकम्प्लीट है और आपके सारे मोबाइल या बैंक खाते आज बंद हो जाएंगे, आपको कस्टम ने जो है वो पकड़ पकड़ लिया है क्योंकि आपके पाँच लाख रुपए का कोई गिफ्ट आया है, उसको छुड़ाने के लिए आपको पैसा देना होगा, या आपका अकाउंट आज बंद हो जाएगा, उसमें ये कारण हो गया है, ज़रा ओटीपी बताइए। तो ऐसे तमाम सारे फ़ोन कॉल आते हैं और इतनी जागरूकता इसमें बढ़ाई जा रही है और हमें अवेयर रहने की ज़रूरत है। आज भी हमारे जो भोले भाली जनता है, हमारे जो बड़ी उम्र के लोग हैं, जो सीनियर सिटीजन्स हैं, वो इसके झांसे में आ जाते हैं और वो एक तरह से मेंटल हिप्नोटाइज हो जाते हैं और वो जैसा सुनते हैं वो फ़ोन पे वैसा करते रहते हैं और वो अपना बड़ा धनराशि गंवा देते हैं। तो इसके लिए आप एक तो सबसे बड़ी चीज़ अवेयर रहें और कोई भी ऐसे फ़ोन कॉल आए तो तुरंत उनको काट दें, उनका नंबर ब्लॉक कर दें, उनको मत सुनिए, उनसे कोई बात मत करिए। कोई रिकॉर्डेड मैसेज है तो भी वो मोबाइल नंबर तुरंत काट के उसको ब्लॉक कर दीजिए। और दूसरा, आप जो साइबर पुलिस है, एक दिल्ली साइबर पुलिस का नंबर है और एक ईमेल है, आप तुरंत दिल्ली साइबर पुलिस को फ़ोन करें, साइबर उसके जो भी ईमेल करें, तो आपका जिस एरिया का वो इन्फॉर्मेशन होगी, आप जिस ज़िले में रहते हैं, जिस मोहल्ले में रहते हैं, तो उस ज़िले के उस मोहल्ले के थाने में वो सूचना फॉरवर्ड कर दी जाएगी। तो ये आपको राष्ट्रीय लेवल पे ये जो दिल्ली साइबर क्राइम सेल है ये आपको सेवा दे रहा है। तो इसके फ़ोन नंबर और इसके ईमेल दोनों यहाँ पर हमारे इंटरनेट पर उपलब्ध हैं।
सर, डीप फेक video ने दुनिया को किस तरीके से प्रभावित किया है और इसके क्या परिणाम हो सकते हैं?
देखिए, डीप फेक video किसी को भी बदनाम करने के लिए, कोई ख़ास तौर पे कॉन्स्पिरेसी करने के लिए और इस तरह की चीज़ें बनाई जाती हैं, जिसमें ये पता नहीं लग पाता है कि वो चेहरा जो हम देख रहे हैं वो सही है कि नहीं है, किसी और का चेहरा लगा दिया जाता है, जो आवाज़ हम सुन रहे हैं वो उस आदमी की है या नहीं है। तो तरह के तरीके से video बनाए जा रहे हैं और डीप फेक video का कभी-कभी इस्तेमाल किसी सही काम के लिए भी होता होगा, लेकिन आज इसका अधिकतम इस्तेमाल जो है किसी को लोगों को मिसगाइड करने के लिए और किसी को डिफेम करने के लिए किया जा रहा है, मिसयूज़ हो रहे हैं इसके। तो डीप फेक को भी हम वेरीफाई कर सकते हैं। डीप फेक वेरिफिकेशन के बहुत सारे टूल इंटरनेट पर उपलब्ध हैं, जिसको आप देखें और उन वीडियोस को वेरीफाई करें। और इन सबसे बड़ी बात यह है जागरूकता, अवेयरनेस और समय रहते उन चीज़ों को ब्लॉक करना और अपने लोगों को सचेत करना।
सर, आप नए पत्रकारों को क्या सलाह देना चाहेंगे जो इस फील्ड में अपना करियर बनाना चाहते हैं?
इस फील्ड में जो भी आप करियर बनाना चाहते हैं, अगर आप आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस में और आप फैक्ट वेरिफिकेशन में आना चाहते हैं तो आपको इसके लिए पढ़ना होगा। आपको सर्च इंजन ऑप्टिमाइजेशन से लेके आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की जो टेक्नोलॉजी आ रही है आपके मीडिया के लिए, वेबसाइट्स के लिए, उनको देखना होगा, जानना होगा। और बहुत सारे टूल आ रहे हैं आपके इन्वेस्टिगेटिव पत्रकारिता के लिए टूल्स हैं, विजुअल या video वेरिफिकेशन के लिए टूल हैं, डीप फेक के लिए टूल हैं, ऑडियो वेरिफिकेशन के लिए टूल हैं, डेटा वेरिफिकेशन के लिए टूल हैं, टेक्स्ट वेरिफिकेशन के लिए टूल हैं, साउंड वेरिफिकेशन के टूल हैं। तो तमाम सारे मशीन लर्निंग पे काम हो रहे हैं और जिसका तमाम इन्फॉर्मेशन हमारी वेबसाइट्स पर, हमारे इंटरनेट पर उपलब्ध है। आपको समय निकालना है, पढ़ना है, अपना ज्ञान बढ़ाना है, उस पर काम करना है, हैंड्स ऑन करने हैं और आप इसमें आगे बढ़ते चले जाएंगे।
धन्यवाद सर अपना बहुमूल्य समय देने के लिए। मैं Moksha Tyagi, कैमरामैन आत्मज के साथ IMS today.